द्वादानगर हवली पोलिस सेलवास नी प्रिसिशन वायर इंडिया कंपनी मा थी ट्रांस्पोर्ट नी ट्रक मा मोकलवा मा आवेल रुपया 43 लाग 52 वदू नी कीमत ना कॉपर वायर नी लूट करी सेलवास मा आवेल प्रिसिशन वायर इंडिया कंपनी ना मेनेजर गुलाम चोहान द्वारा पोलिस मत के 30 मी मेना रोश ट्रक ड्राइवर सामें डिलिवरी करवा माटे मोकलवा मा आवेल रुपया 43 लाग 52 वदू नो वायर नो जथो चोरी कर्यानी फरियार नोंधा वामा आवेल जीबिये सिस्टम द्वारा शुर करेली तपास तरोम्यान ट्रक अहमद नगर जवाना बदले पूरी नर राजमारगू पड़ती 65 थाती होवा नी मलेल चानकारी ने पगले सिल्वास पोली से पोले पोली सनी चान करता चाकान पोलिस स्टेशन द्वार अनाका बंदी करी कोपर वायर परेल ट्रक साथे तेना ट्राइवर नी धर पकड़ करी सेलवास पोलिस ते कपजो सोपी होतो जोके पोलिस द्वारा कोपर वायर परेली ट्रक साथे चरपाईला बे आरोपी विकास अजिनात अने सचिन रंजित नी बुच परच करता ते वो ये कोपर वायर भरी ने डिलिवरी माटे निकलेल ट्रक ना ट्राइवर मौहमद अंसार नी हत्या करी तेनी लाश ने महाराशना थाना अविस्ताना जंगल माफ़े की दे कोपर वायर भरेल ट्रक नी लूट करी होवानी कबूलात करी हती आंगे सिल्वास पोलिस से बने आरोपियों सामे हत्यावित लूटनों गुनों नों दी कोट माती रिमांड मिलवी वदुत अपास हाथ रेचल दिरांग एक जुन को मेसर्स प्रसेशन वायर कमपनी जो तादरा नगर हविली में है उन्होंने हमें कंप्लेंट की कि उनका एक ट्रक जिसमें कुल 43 लाइक रुपे इसके कॉपर वायर से जो एहमद नगर की कमेंस कंपनी के लिए टेस्टिन था वो ट्रक अपने रास्ते से भटक के पुने के रास्ते पे चल पड़ा था तो उन्होंने साकन पुलिस की मदद से उस ट्रक को एप्रेहंट कर लिया था तो इस कंप्लेंट के आधार पर हमने एक ड्रक का जो ड्रक था उसके खिलाब सेक्शन 407 आईपीसी के तहट एक केस दाकिल करिया था और उस ट्रक को और जो दोनों अक्यूज थे जो ट्रक चला रहे थे उनको सिल्वासा थाने में लेकर आ गए थे आगे की पूश्टाच में उन दोनों अक्यूज की पूश्टाच में ये पता चला है कि उन दोनों अक्यूज ने उस ड्राइवर को नासिक के मस्रूल एरिया में मार के फिक के और उस ट्रक को रॉबरी करते हुए वो पुने में किसी को माल बेचने के लिए लेके जा रहे ये पूश्टाच में जिपैस सिस्टम लगा हूँ आ था तो जो ट्रांसपोर्टर था उनको उसकी पोदिशन का पता चल गया उनकी इंटेंशन का ट्रक के गला डैरेक्शन का पता चल गया और ये सारा मामला पुलिस के सामने आई है जो अरोपी अरेस्ट किये गे हैं उनक इन दोनों आरोपियों के साथ साथ इसमें किसी तीसरे की भी involvement है docos